तो सातियार आज हमारे सामने खड़ी है न्यूली लॉंच्ड हीरो की तरफ से आने वाली एक्स्ट्रीम का 125 सीजी का सेगमेंट यहां पर आप देख सकते हैं इसकी चावी को जिस तरीके से होने वाले इसके सारे ही फीचर हम आपको बताएंगे और कल जो आपने इस कंसेप्ट जो आपके मन में है वो सारी चीजे हम आपको कलियर करेंगे फाइफ फीचर मैं आपको बताएंगे जब वन हंड़ेट सीसी की बाई के एक लाग रुपए में आ रही है लगबग तब यार 125 सीसी का मार्केट यार एकदम ही यार सातियों बहुत जादा हो गया है ऐसे में चा सारी ही चीजे आज की वीडियों बताएंगे सबसे पहले तो यार इसके हम ग्राफिक्स वगयरा की बात कर लें यहां पर हम आपको फ्यूल टेंग देखने के लिए मिल जागा सातियों और जो खास फीचर बनाएं वो है इसका माइलेज यार सातियों माइलेज भी हम आपको बताएंगे लेकिन सबसे पहले इसके ग्राफिकस भी श्यायों पर काफी प्यारे से हम यहां पर टेंग का पैड़ा है सिंगल बार कि साथ आती है यहां पर आपको बताने वा करया भी आपशी होती है वो इसमें आपको बदाने वाला है सातियों यहाँ पर देख सकते हैं 2 trip meter मिल जाएंगे average fuel consumption, gear shift indicator ABS का sign और सारी चीज़ों को आप यहाँ से adjust कर सकते हैं और यहाँ से यहाँ सातियों इसका यहाँ आप देख रहे हैं यहाँ पर मिल जाएगा यहाँ इंजन का kill switch hazard light का switch यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा सातियों और front के अगर हम profile की बात कर लें तो यहाँ से हम आपको दखाने की कोसिस करते हैं front में आपको DR rails देखने के लिए मिल जाएंगी premium DR rails देखने के लिए मिल जाएंगी lights देख सकते हैं यहाँ पर यह जो suspension आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको 48 mm के suspension देखने के लिए मिल जाएंगे गाड़ी में और साथ में looks देख सकते हैं looks काफी ज़्यादा premium होने वाला है गाड़ी का और engine की बात कर लें तो यहाँ पर साथियों यार 180 mm तो शड़कों से गाड़ी काफी जादा उची होने वाला है 180 mm होने वाली seat की height तो अगर आपके height 5.2 भी है तब भी आपके लिए गाड़ी best option हो सकती है साथियों और यहाँ पर rear में क्या है changes जैसा कि आप बुल रहे थे कि stand rear का second stand तो यहाँ पर हम आपको दखा दें इसमें single stand आता है double stand इसमें आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा यहाँ पर हम आपको दखा देते हैं कुछ इस तरीक से और chain का cover up किया है यहाँ पर chain का cover हम आपको दखा देते हैं जिस तरीक से वेट ट्राइचेन देखने के लिए मिल जाएगी और यह जो टायर है यह 120 असी और 17 एंची का यहाँ पर आपको टायर देखने के लिए मिल जाएगा सकते हैं सबक्राइचेन पीक्षे Amaury सब्सक्राइचेन से मिल जाएगी और लिडी टेलिवाइट लाइट तो यहां से देख सकते हैं साथ यहाँ एलीडी टेल लाइट है बढ़िया सी यहाँ पर प्रीमियम एल ट्यू टेल लाइट देखने के लिए मिल जाएगा साथ यहाँ लुक्स देख सकते हैं लुक्स गाड़ी के काफी ज़्यादा बढ़िया होने वाले हैं और फ्रेंट में आपको यहाँ पर 300 mm की डिस्की की प्लेट देखने के लिए मिल जाएगी है 187 NG का टायर देखने के लिए मिल जाएगा है यहाँ पर यह देख सकते हैं कुछ इस तरीके से और साथ में यार इसमें आपको सिंगल चैनल ABS के साथ मिल जाएगी प्लेट आप देख सकते हैं डिस्की की कुछ इस तरीके से होने वाले है और जो बिल्ट की क्वाल्टी है ABS इसमें यार दो मोडल आपको देखने के लिए मिलेंगे ABS और IBS याने की Intelligent Breaking System और ABS याने की Intelloking Breaking System तो जो IBS वाला वेरियंट है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा उसका प्राइज इससे कम हो जाता है इसका प्राइज 95,000 रुपए ओन रोड नहीं होगा यह एक्स रूम प्राइज होने वाला है और साथ में मित्रों यार क्या आपको पसंद है यह गाड़ी कमेंट में जरूर बताना मित्रों तो साथ यार जब आज के जमाने में यार 125 CC की बाइक में काफी competition हुआ है यार फिर चाहिए हम राइडर की बात करने या फिर बात करने स्पी 125 की ऐसे में यार यह समय में हो सकता है कि 160 X Team भी इसी लुक में आये साथियों क्योंकि यार लुक्स काफी बढ़ी है एन्हेंस किया है अपडेट करने की कोसिस की है कंपनी ने यार इस गाड़ी में साथियों लुक्स देख सकते हुआ काफी premium है यार बहतरीन X Team 125 का अच्छा कदम है यार साथियो एक बहतरी मतलब मिसाल पैदा कर देगी इस लुक में क्योंकि यार competition तगड़ा है राइडर का आपने देखा यार किस तरीके से राइडर TBS की बिक्ती है और 125 CC में यार SP का भी अच्छा खासा मार्केट है तो क्या ये गाड़ी उन दोनों गाड़ियों को बेट कर पाएगी तोड़ पाएगी मित्रो यार ये चीज आपको ही बताना पड़ेगा कमेंट वें आज के लिए इतना ही मित्रो यार वीडियो को लाइक करना मत बूलना चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बहुत बहुत धन्यवाद